जक्कई के जीवन से प्यारो आज हम कुछ बातों को सीखना चाहते हैं। जक्कई टैक्स कलेक्टर, जक्कई जो चुंगी लेने वाला था, उसके जीवन से हम कुछ बातों को आज सीखेंगे। मैं एक के बाद एक आयत पढ़ता जाऊंगा और प्रभु जो आज हम बताना चाहते, जो सिखाना चाहते, वो आज हम सीखेंगे। लूका रचित सुसमाचार उसका 19वां अध्याय और पहली आयत मैं आपके लिए पढ़ता हूं। वह यरीहो में प्रवेश करके जा रहा था। प्रभु यीशु कौन सी जगह से होकर जा रहे थे? यरीहो। जक्कई कहाँ रहता था? यरीहो में। और प्यारो, हम ये बात को आज सीखे जक्कई के विषय में। उससे पहले यरीहो जगह में जहां जक्कई रहता था उसके विषय में भी हम ये जान ले, वो जरूरी है। यहोशू 6 और उसका 26 आयत हम पढ़ेंगे। यहोशू 6 और उसकी आयत 26, हम स्क्रीन पर ये आयत को पढ़ना चाहते हैं। यहोशू 6 और 26। ये जगह यरीहो के विषय में परमेश्वर का वचन क्या बताता है? यहाँ पर लिखा है, फिर उसी समय यहोशू ने इजराइलियों के सन्मुख शपथ खाई और कहा, जो मनुष्य उठकर इस नगर यरीहो को फिर से बनाए वह यहोवा की ओर से शापित हो। यह नगर यरीहो उससे शापित नगर के नाम से पुकारा जाता था, पहचाना जाता था। ये जगह शापित थी। यहोशू ने ये डिक्लेयर किया था, जाहिर किया था कि ये जगह शापित हो। और आगे वहां पर लिखा है, जब वह उसकी नींव डालेगा, कोई भी इस नगर यरीहो को बनाएगा, जो उसकी नींव डालेगा, उसके विषय में लिखा है, तब उसका जेठा पुत्र मरेगा, और जब वह उसके फाटक लगवाएगा तब उसका छोटा पुत्र मर जाएगा। ये जगह यरीहो एक शापित जगह या तो शापित नगर था और वहीं से प्रभु यीशु गुजर रहे थे। और ये जो शाप दिया गया था, ये जगह के विषय में जो लिखा गया था वो पूरा भी हुआ। पहला राजा 16वां अध्याय और उसकी 34 आयत हम पढ़ना चाहते हैं। एक व्यक्ति जिसने जानते हुए भी कि ये नगर को श्राप दिया गया है, उसने ये नगर को बनवाया और उसके विषय में पहला राजा 16 अध्याय और 16वां अध्याय और 34 आयत में लिखा है, उसके दिनों में बैतलवासी हिएल ने यरीहो को फिर बसाया। जब उसने उसकी नींव डाली तब उसका जेठा पुत्र अबीराम मर गया, और जब उसने उसके फाटक खड़े किए तब उसका छोटा पुत्र सगुब मर गया। यह यहोवा के उस वचन के अनुसार हुआ जो उसने नून के पुत्र यहोशू के द्वारा कहलाया था। प्यारो, ये नगर की यह हिस्ट्री थी, इतिहास था।
यरीहो नगर एक शापित नगर था और वहीं से होकर प्रभु यीशु जा रहे थे। वहीं से जो नगर को शापित नगर इतिहास में बताया गया था, जिस नगर को श्राप दिया गया था, वहीं से होकर प्रभु यीशु जा रहे थे, क्योंकि प्रभु यीशु इतिहास को बदलने वाले परमेश्वर है। हालेलुया। इतिहास से जो भी जुड़ा हुआ हो, प्रभु यीशु उसे मिटाने, उसे मिटाकर उसे नया बनाने की ताकत रखते प्यारो। हालेलुया। प्यारो, इस नगर में, शापित नगर में, जक्कई के जीवन में प्रभु यीशु ने अद्भुत काम किया। जो नगर शापित कहलाता था, वहां से जब प्रभु यीशु निकले, वहां से प्रभु, जब प्रभु यीशु गुजरे, वो ही शापित नगर में रहने वाले जक्कई के जीवन में प्रभु यीशु ने अद्भुत काम किया। जो इतिहास इस नगर से जुड़ा हुआ था, जो इस नगर के लोगों की पहचान शायद हो गई होगी, प्रभु यीशु ने वो ही जगह पर इतिहास को बदल डाला, शाप के बदले आशीष। हालेलुया। प्यारो, हमारा परमेश्वर प्रभु यीशु मेरे और आपके इतिहास को बदल सकता है। अगर विश्वास करते हो तो ऊंची आवाज में कहिए आमेन। आप बोलोगे कि भूतकाल मेरा अच्छा नहीं है, बीते दिनों में, बीते सालों में मेरे जीवन में बहुत कुछ ऐसी बातें हुई जो नहीं होनी चाहिए थी। आप में से कुछ लोग कहोगे कि मेरा जीवन पूरा बिगड़ चुका है, ऐसी गलतियां शायद हो चुकी होगी, ऐसे गलत निर्णय शायद ले लिए होंगे। आपको लगेगा ये जीवन अब शापित बन गया, नर्क सा बन गया है, जीने के लायक नहीं है। लेकिन प्यारो, हम आपको बताना चाहते हैं, यीशु जब जीवन में आते हैं, वो इतिहास को, बुरे इतिहास को मिटा देते हैं और नया इतिहास रचते हैं। हालेलुया। आपका पुराना जीवन, आपका बीता कल, आपका इतिहास भले कुछ भी क्यों ना हो प्यारो, अगर आपने यीशु पर विश्वास किया है, यीशु आपके इतिहास को मिटाकर नया और अद्भुत और सुंदर इतिहास बनाएगा, नया अध्याय आपके इतिहास में जोड़ देगा, सुंदर अध्याय। हालेलुया। प्यारो, आइए एक आयत हम और पढ़े, गलातियों उसका तेरहवां अध्याय। प्रभु यीशु ने प्यारो, सॉरी, गलातियों उसका तीसरा अध्याय और तेरहवीं आयत हम मिलकर पढ़ना चाहते हैं। प्रभु यीशु ने हमारे श्रापों को ले लिया है। प्यारो, आइए ये आयत हम मिलकर पढ़े।
मसीह ने जो हमारे लिए शापित बना, हमें मोल लेकर व्यवस्था के शाप से छुड़ाया, क्योंकि लिखा है जो कोई काठ पर लटकाया जाता है वह शापित है। प्रभु यीशु ने आपके शापों को ले लिया है प्यारो। आपका इतिहास आपको लग रहा हो कितना भी बुरा क्यों ना हो प्यारो, ये नगर यरीहो, उसका इतिहास बहुत ही खराब था। शापित नगर के तौर पर ये नगर पहचाना जाता था। लेकिन वहां से होकर जब प्रभु यीशु गुजरे, वो ही नगर में रहने वाले जक्कई के जीवन में एक बड़ी आशीष आई, एक बड़ा काम हुआ प्यारो, क्योंकि यीशु वो परमेश्वर है जिसने मनुष्य जात के शापों को खुद के ऊपर ले लिया है, उसके लिए कीमत चुका दी है। और इसीलिए वो श्रापों से, रोगों से, बीमारियों से, खराब इतिहास से हमें छुड़ाने की ताकत रखता है। हालेलुया। अगर आपका इतिहास खराब है, आपका बीता कल खराब है, अगर उसके कारण आज आप भी, आज भी आप दुखी हो, आपको लग रहा है ये नहीं होता तो अच्छा होता, वो अध्याय आपके जीवन में ऐसे जुड़ा हुआ है, जब भी आप उससे देखते हो, सोचते हो, उसके विष-, विषय में जब आप ध्यान देते हो प्यारो, आप निराश हो जाते हो। प्यारो, हम आपको बताना चाहते हैं, यीशु वो अध्याय को मिटाना चाहते हैं। पुराने कल की कड़वी यादों को, कड़वे अनुभवों को, बुरे इतिहास को मिटाकर नया इतिहास, सुंदर इतिहास, नया अध्याय और सुंदर अध्याय आपके जीवन में जोड़ देगा। हालेलुया। अगर विश्वास करते हो तो ऊंची आवाज में कहे आमीन। हालेलुया। हाथ उठा कर कहे प्यारो, प्रभु यीशु, मैं विश्वास करता हूं, मेरा बीता कल, मेरा इतिहास भले कुछ भी क्यों ना हो, वो बुरे इतिहास और बुरे कल को मिटाकर आप मुझे नया, आ-, नए आशीष मेरे जीवन में जोड़ सकते हो, नए इतिहास को मेरे जीवन में बना सकते हो, नया अध्याय मेरे जीवन में जोड़ सकते हो। आमीन। हालेलुया। प्यारो, ये शापित जगह में जक्कई रहता था और वहीं से यीशु होकर गुजर रहे थे। प्यारो, बीता कल क्या है क्या नहीं, वो महत्वपूर्ण नहीं है। आज यीशु जीवन में आ रहे हैं, जीवन में है या नहीं, वो महत्वपूर्ण है। यरीहो का इतिहास क्या था वो महत्वपूर्ण नहीं है। महत्वपूर्ण यह है कि यीशु वहां से गुजर रहे थे। हालेलुया। यीशु आपके जीवन में आए प्यारो, वो महत्वपूर्ण है, बीता कल नहीं, क्योंकि बीता कल यीशु बदल सकते हैं। आमीन। हम मनुष्य नहीं बदल सकते प्यारो बीते कल को, लेकिन प्रभु यीशु उसके प्रभाव से हमें छुड़ा सकता है, उसे बदल सकता है। आइए आगे हम पढ़े लूका उन्नीसवां अध्याय और दूसरी आयत।
वहाँ जक्कई नामक एक मनुष्य था जो चुंगी लेने वालों का सरदार था और धनी था। वहाँ कौन रहता था? जक्कई नामक एक मनुष्य। और वो कौन था? यहाँ पर लिखा है वो चुंगी लेने वालों का सरदार था और धनी भी था। अब थोड़ी बात हमें यहाँ पर समझनी होगी प्यारो, जक्कई के विषय में उसका समाज में क्या स्थान था, लोग उसे किस दृष्टि से देखते थे। अगर उससे हमें अच्छे से समझना है तो चुंगी लेने वाले टैक्स कलेक्टर क्या थे, उनका समाज में स्थान क्या था और वो क्या करते थे, वो हमें समझना बहुत जरूरी है। प्यारो, जो रोमी गवर्नमेंट थी, रोमन गवर्नमेंट, वो भारी टैक्स यहूदियों पर डालती थी और उससे कलेक्ट करने के लिए वहीं से यहूदी लोगों से ही कुछ लोकल लोगों को वो जिम्मेदारी सौंपी जाती थी। यहूदी लोग यह टैक्स देना पसंद नहीं करते थे क्योंकि जो टैक्स रोमियो को दिया जाता था वो उनकी गवर्नमेंट के लिए, उनके लिए और उनके देवताओं के लिए इस्तेमाल होता था। और यहूदी लोग ये कभी भी नहीं चाहते थे उनके पैसे ऐसे कामों में खर्च हो, और इसी कारण वो ये टैक्स देना नहीं चाहते थे। लेकिन रोमियो के द्वारा, रोमन गवर्नमेंट के द्वारा उन पर दबाव डाला जाता था, उन, उनको मजबूर किया जाता था कि उनको ये टैक्स देना ही पड़ेगा। और वो जिम्मेदारी, उनसे टैक्स वसूल करने की जिम्मेदारी किसको दी गई थी? उनमें से ही किसी जूइश यहूदी लोगों को। और ऐसे जो टैक्स कलेक्टर थे, ऐसे, ऐसे जो चुंगी लेने वाले थे, उनके ऊपर भी ये जो जक्कई, जक्कई था वो सरदार था। लोग उनको दिल से धिक्कारते थे, घृणा करते थे, नफरत करते थे, क्योंकि ये जो लोग थे टैक्स कलेक्टर, चुंगी लेने वाले, जो टैक्स लेना चाहिए उससे भी ज्यादा टैक्स, टैक्स लेते थे और वो कुछ भी नहीं देखते थे। खुद के लोगों के पास से ही वो ज्यादा टैक्स लेकर वो टैक्स रोमन गवर्नमेंट को देते थे। और इसीलिए यहूदी लोग इन लोगों को, इन लोगों से घृणा करते थे, नफरत करते थे। खुद के लोग हैं, फिर भी खुद के लोगों के विषय में वो नहीं सोचते थे। और यहूदी लोगों को ये लोग भले खुद के थे फिर भी दुश्मन जैसे लगते थे, वो उनको घृणा करते थे, नफरत करते थे। खुद के लोग होने के बावजूद वो रोमन गवर्नमेंट के लिए काम कर रहे थे प्यारों। और ऐसे टैक्स कलेक्टर का ये जो जक्कई था वो सरदार था। और दूसरी बात उसके विषय में लिखी है, वो धनी था।
वो कैसे धनी हुआ होगा? बस ऐसे ही प्यारो, अपने लोगों को लूट कर, गलत रीति से उनसे पैसे पढ़ा कर प्यारो, गलत रीति से उनसे टैक्स लेकर ये जक्कई जो था प्यारो, वो धनी हुआ था। और इसीलिए आप जब आगे पढ़ो, जब प्रभु यीशु उसके घर जाते थे, लोग घर जाते प्रभु यीशु उसके, तब लोग अंदर अंदर कुड़कुड़ाहट करते हैं, अंदर अंदर बात करते हैं, ये कैसा मनुष्य है। प्रभु यीशु को देखकर बोलते हैं कि एक पापी के घर जा रहा है। यहूदी की, यहूदियों की दृष्टि में ये जक्कई बड़ा पापी था प्यारो, और ये उसका समाज में स्थान था प्यारो। एक तो गलत रीति से पैसे कलेक्ट करता था, खुद के लोगों को ही लूट कर रोमन गवर्नमेंट की जेबें भर रहा था, खुद के लोगों की उसको परवाह नहीं थी, और जो लेने चाहिए उससे भी ज्यादा पैसे वो अपने लोगों से ले लेकर धनी बना था प्यारो। इसीलिए ये जो जक्कई था उससे लोग धिक्कारते थे, घृणा करते थे, नफरत करते थे। लेकिन ऐसे ही व्यक्ति के पास यीशु आज जाने वाले थे और उसके जीवन में अद्भुत परिवर्तन लाने वाले थे। हालेलुया। प्यारो, प्रभु यीशु वो दयालु और भला परमेश्वर है प्यारो। प्रभु को धन्यवाद कि वो लोगों, लोग क्या है, कितने पापी है, कितने गिरे हुए हैं, समाज की दृष्टि में उनका स्थान क्या है, वो प्रभु यीशु नहीं देखते। हम मनुष्य होने के नाते हम किसी के साथ जब संबंध रखते हैं, रिलेशन रखते हैं, हम पहले ये सोचते हैं कि वो कौन है, वो कैसा है, अगर मैं उसके साथ उठूंगा, बैठूंगा, बोलूंगा तो लोग क्या कहेंगे। लेकिन प्रभु यीशु ये नहीं सोचते प्यारो। प्रभु यीशु ये नहीं सोचते कि ये व्यक्ति कौन है। प्रभु यीशु ये सोचते हैं, इससे मैं, इस बुरी व्यक्ति से मैं कैसा अच्छा व्यक्ति बना सकता हूं। अभी ये कौन है उसके बारे में प्रभु यीशु नहीं सोचते। प्रभु ये, प्रभु यीशु ये सोचते इसके जीवन को बदल कर मैं इसे कैसा बना सकता हूं। हालेलुया। प्यारो प्रभु यीशु को धन्यवाद हो जिसने हम कैसे थे वो नहीं देखा, लेकिन वो हमें कैसा बना सकता है वो देखा। हालेलुया। जक्कई कैसा था वो प्रभु यीशु ने नहीं देखा, लेकिन उसे कैसा बना सकता है प्रभु यीशु, प्रभु यीशु ने वो देखा। यहाँ पर प्यारो ये टैक्स कलेक्टर का समाज में स्थान था जो मैंने आपको बताया। ये इसलिए हम जानना चाहते कि आगे हमें इस बातों को समझने में मदद मिले। तीसरी आयत, वह यीशु को देखना चाहता था कि वह कौन, कौन सा है, परंतु भीड़ के कारण देख न सकता था क्योंकि वह नाटा था। प्रभु यीशु को वह देखना चाहता था। जक्कई के विषय में लिखा है वह यीशु को देखना चाहता था कि वह कौन सा है।
पहली जो अच्छी बात जक्कई में थी वो थी यीशु को देखने की, मिलने की इच्छा, चाहत। भले ये कितना भी गिरा इंसान क्यों ना था, कितना भी बड़ा पापी ये क्यों ना था प्यारो, लेकिन एक अच्छी बात जक्कई के अंदर यह थी कि वो यीशु को देखना चाहता था, इस यीशु को मिलना चाहता था, उसे सुनना चाहता था। हालेलुया। प्यारो, पापी होने के बावजूद, इतना बड़ा इतना बुरा इंसान होने के बावजूद भी उसके अंदर एक भूख थी कि वो यीशु को देखे। हालेलुया। प्यारो, जक्कई पापी होने के बावजूद ये चाहत रखता था यीशु से मिलने की। लेकिन हम कई बार उनके लोग, उनके बेटे बेटी होने के बावजूद भी ये चाहत नहीं रखते, ये भूख नहीं रखते, ये प्यास, ये इच्छा की कमी है कई बार हमारे जीवन में प्यारो। ये जक्कई पापी होने के बावजूद यीशु को देखना चाहता था और उसके लिए आगे हम देखेंगे बहुत कुछ कर डालता है प्यारो। लेकिन हम उनके बेटे बेटी होने के बावजूद भी ये भूख, ये चाहत, ये इच्छा की कई बार हम में कमी होती है प्यारो। क्या हम ये जक्कई के जैसे हैं प्यारो, जिसको ये चाहत हो कि कब मैं यीशु को मिलूं, कब मैं यीशु के चरणों में बैठूं, कब उससे देखूं, कब उसकी सुनूं। प्यारो, आप अपने आप को जांचिए प्यारो, आज हम अपने आप को जांचे, क्या मुझ में ये जक्कई की तरह चाहत, इच्छा है यीशु को देखने की, मिलने की? और अगर इच्छा है प्यारो, प्रभु का धन्यवाद। और अगर नहीं है, अगर हम समाधान कर लेते चलेगा, आज यीशु से नहीं मिलना, आज चलेगा। प्यारो, हमें आज सीखना है जक्कई से। एक पापी होने के बावजूद उसके अंदर भूख थी, प्यास थी यीशु से मिलने की, और हम उनके बेटे बेटी होने के बावजूद भी ये भूख और प्यास की हमें कमी है। आप में से कितने लोग हो प्यारो जो कई बार बाइबल पढ़ते हैं, कई बार नहीं पढ़ते, कोई दिन दुआ करते हो, कोई दिन दुआ किए बिना ही पूरा दिन बिता देते हो, और आखिर में बचा कुचा जब पूरा दिन का काम खत्म कर देते हो, पूरी रीति से निचोड़े गए हो, जब कुछ भी बचा नहीं हो तब प्रभु यीशु के चरणों में जाकर हम बैठते हैं। ये भूख नहीं है प्यास। बचा कुचा प्यारो समय हम यीशु को दे, ये हमारी भूख नहीं, ये करने के लिए किया गया काम है प्यारो, सिर्फ करने के लिए किया गया काम है। भूख तो इससे बोलते हैं जो अपना काम काज, गवर्नमेंट जॉब सब कुछ छोड़ छाड़ कर यीशु को ढूंढने के लिए, मिलने के लिए प्रयत्नशील हो जाता है।
उसका काम नहीं होगा। वो वो दिन पैसों को कमाने का काम भी छोड़ देता है। यही इंसान जिसको पैसों को कमाने की भूख थी, हर रोज टैक्स कलेक्ट करता होगा, वो काम बाजू पर छोड़कर उसको यीशु को मिलना ज्यादा महत्व लग, महत्वपूर्ण लगता है पैसों को कमाने से भी। वो सब कुछ अपनी गर्लफ्रेंड, जॉब, वो दिन का पैसा कमाने का काम, सब कुछ छोड़ छाड़ कर यीशु को देखने के लिए, यीशु को देखने के लिए प्रयत्नशील हो जाता है। हालेलुया। इसे भूख कहते हैं। दुख की बात है, एक पापी होने के बावजूद जक्कई के जीवन में ये भूख थी, लेकिन हम उसके बेटे बेटी होने के बावजूद कभी कभार ये भूख हमें, ये प्यास हमें नहीं होती यीशु को देखने की, यीशु को मिलने की। इंग्लिश बाइबल में केजेवी वर्जन में लिखा है, He sought to see who Jesus was. उसने खोजना, प्रयास करना शुरू किया, उसने देखना शुरू किया कैसे, कहां से मैं यीशु को मिल सकता हूं। प्रयत्न शुरू किए, खोजना शुरू किया, यीशु को कैसे मैं देख सकता हूं। प्यारो, आप कितने प्रयत्न करते हो प्यारो, हर रोज आप के, कितने प्रयत्न करते हो कि आप यीशु को मिलो, उसके साथ उसके चरणों में समय बिता सको। क्या आप कुछ प्रयास, कुछ प्रयत्न करते हो? जक्कई ने प्यारो न सिर्फ यीशु को मिलने की चाहत रखी, इंग्लिश बाइबल ने, इंग्लिश बाइबल में जो लिखा है उसका अनुवाद ये होता है, उसने खोजा, उसने प्रयत्न किया कि मैं कैसे, किस तरह से यीशु के पास जा सकता हूं, यीशु को मिल सकता हूं। ये कामकाज, ये नौकरी, ये पैसा कमाना, ये सब मुझे घिरा हुआ है, लेकिन इन सब से मैं समय निकालकर कैसे यीशु को देखूं। जक्कई ने प्रयास किया, प्रयत्न किया। हमें हर रोज प्रयत्न करते रहना है प्यारो। हमारे प्रयत्न हर रोज लगे रहने चाहिए कि मैं आज यीशु को मिलूं, इसके लिए सब कुछ बाजू पर रखकर भी उसके, उसको ढूंढना है प्यारो, उसके पास जाना है, उसके चरणों में बैठना है, उससे मिलना है। जक्कई ने प्यारो यीशु को ढूंढा प्यारो। दो बातें जक्कई के विषय में लिखी है, दो ऑब्स्टेकल्स, दो अवरोध थे प्यारो, दो रुकावटें थी। तीसरी आयत फिर से मैं पढ़ता हूं। वह यीशु को देखना चाहता था कि वह कौन सा है, परंतु भीड़ के कारण देख न सकता था क्योंकि वह नाटा था। दो ऑब्स्टेकल्स, दो अवरोध यहां पर हम देख सकते हैं। कौन से दो अवरोध? पहली बात वहां पर लिखी है तीसरी आयत में, भीड़, और दूसरी बात थी वो नाटा था।
पहली बात थी वो सिचुएशनल जो ऑब्स्टेकल या तो परिस्थिति जन्य जो अवरोध था वो, और दूसरी बात थी उसकी फिजिकल लिमिटेशन, उसकी शारीरिक जो कमजोरी थी, वो नाटा था। लेकिन ये दोनों कमजोरी को वो ओवरकम करके उसके ऊपर विजय पाकर येशु को मिलने के लिए जाता है। हालेलुया। दो बातें उसके मार्ग में रुकावट रूप थी। पहली, परिस्थिति ऐसी नहीं थी, भीड़ थी, इतनी ज्यादा भीड़ की वो येशु को मिल नहीं सकता, और वो नाटा था, कमजोर था, वो बड़ा ऊंचा व्यक्ति नहीं था कि कहीं से भी येशु को देख, देख ले। ये दोनों बातें ऐसी थी जो जक्कई को येशु से मिलने से रोक सकती थी। प्यारो प्यारो, हम जब कुछ गांव में जाते थे, शाम का वक्त रहता था और, अ, वहां जो शाम की जो सभा होती थी, मीटिंग होती थी, वो बहुत लंबी चले। मान लो शाम साढ़े छह सात बजे से शुरू होती है तो रात के साढ़े नौ दस वो मीटिंग को पूरे होने में हो जाते थे। लेकिन हम वो समय से थोड़े पहले वो जगह पर, वो चर्च पर पहुंच जाते और वहां जो लोग आते थे वो हजारों की संख्या में आते थे। और जब हम वहां जाकर, अ, वेट करते होते थे लोगों की, जैसे ही समय होता, मान लो साढ़े छह का समय है, वो जो चर्च रहता था वो पहाड़ी पर, ऊंचाई पर होता था, तो वहां से बाहर, चर्च के बाहर खड़े रहकर वेट करते थे कि लोग अब आएंगे। और पहाड़ी पर खड़े खड़े प्यार हम देखते थे दूर दूर से लोग चलते चलते पैदल समय पर आने के लिए, वहां पहुंचने के लिए प्रयास कर रहे थे। प्यारो, दूर दूर से हम, हमें लोग दिखाई देते थे। हमें, हमें ताजुब हुआ, आश्चर्य हुआ, ये लोग पैदल चल चल कर ये पूरा पहाड़ चढ़कर अब ये चर्च में आकर बैठेंगे और तीन, साढ़े तीन, चार घंटा प्रभु की आराधना करेंगे। और यहाँ के जैसी आराधना नहीं होती वहां, वहां आराधना ही दो तीन घंटे चलती है प्यारो। हमारी पूरी चर्च सर्विस जितना समय तो वो सिर्फ आराधना करते हैं। ये लोग पैदल, हम तो गाड़ी में वो पहाड़ चढ़े थे फिर भी हम थक गए थे, इतना खराब उबड़ खाबड़ रास्ता। ये लोग पैदल चढ़कर वो पहाड़ों को क्रॉस करके वो चर्च में आकर साढ़े तीन चार घंटा परमेश्वर की आराधना करते, वचन को सुनते, और उनमें से कोई भी सोता नहीं था। और कई घंटों तक, कई घंटों तक खड़े खड़े आराधना करते थे प्यारो। हमने पास्टर साहब से पूछा, पास्टर ये लोग कितने दूर से आते होंगे? उन्होंने बोला कई किलोमीटर दूर वो रहते, लेकिन परमेश्वर की आराधना के लिए पैदल चढ़ के जंगलों को पार करके वो यहाँ पर आराधना के लिए आते हैं। हालेलुया। प्यारो, उनकी जो परिस्थिति थी उनको उसने बहा, उन्होंने बहाना नहीं बनाया कि वो इतना दूर चर्च, इतना बड़ा पहाड़ और उसके ऊपर जाना है। सिर्फ जवान लोग नहीं आते थे, बूढ़े लोग, ऐसी औरतों को भी हमने देखा जिनके पैर मुड़ गए थे प्यारो, इतने जेड़, इतने उम्र उनकी हो चुकी थी, फिर भी वो चलते चलते पहाड़ पर चढ़कर वो चर्च में आते प्यारो। जहां हमें गाड़ी से भी जाने में दिक्कत हुई, ऐसे पहाड़ों पर चढ़कर बूढ़े हो या जवान हो, वो चलकर वहां आते और घंटों तक प्रभु की आराधना करते थे। इससे भूख बोलते हैं प्यारो, इससे चाहत बोलते, इससे इच्छा बोलते हैं प्रभु को मिलने की, प्रभु के चरणों में जाने की। वो लोग प्रभु से इतना प्यार करते हैं कि परिस्थिति उन्हें प्रभु के पास जाने से रोक नहीं पाती, परिस्थिति को वो बहाना नहीं बनाते प्यारो। और जब रात को वो चर्च छुटता है प्यारो, वो वापिस कई किलोमीटर पैदल चलते चलते अपने घर जाते हैं। कई लोग टॉर्च लेकर आते हैं क्योंकि बहुत ही अंधेरा हो चुका होता है, स्ट्रीट लाइट यहाँ के जैसी नहीं होती प्यारो। पैदल अंधेरे में सिर्फ टॉर्च लाइट के सहारे घंटों तक चलकर वो अपने गांव, अपने घरों तक पहुंचते हैं प्यारो। उनको सुबह जल्दी उठना होता है क्योंकि उनका मेन व्यवसाय होता है वो खेती होती है। अपने पशु को उनको सुबह उठकर चारा सब कुछ देना होता है। वो लोग नॉर्मली 4-5 बजे अर्ली मॉर्निंग उठ जाते हैं। रात को देर रात गए, सुबह फिर से काम और शाम को फिर से प्रभु की आराधना प्यारो। लेकिन वो अपनी परिस्थिति को बहाना नहीं बताते कि प्रभु मेरी ये कमजोरी है, मैं तो बूढ़ा हूं, ये पहाड़ चढ़कर कैसे तेरी आराधना के लिए जाऊंगा, प्रभु मैं नहीं कर सकता, मैं यह घर में ही अच्छा हूं, घर में बैठकर दुआ कर लूंगा। हम में से कई लोग प्यारो ऑनलाइन चर्च सर्विस को लेकर प्यारो हमें लगता है नहीं मजा आती। हाँ जरूर कुछ कमजोरियां है ऑनलाइन चर्च सर्विस में, हमें जो वातावरण की आदत है प्यारो शायद उसमें इसमें इस, इतना फील नहीं होगा, लेकिन क्या आपने इस परिस्थिति के ऊपर विजय पाने का प्रयत्न किया क्या, या आप सरेंडर हो जाते हो, नहीं मजा आती चलो बैठ जाता हूं, या प्रयत्न किया, प्रयास किया? भले ऑनलाइन चर्च सर्विस में लाइव चर्च जितना माहौल नहीं मिलता, लेकिन मैं प्रयास करूंगा, मुझे चाहत है, मुझे इच्छा है, मुझे यीशु से मिलना है, चाहे ऑनलाइन हो या ऑफलाइन हो, लाइव चर्च हो या ना हो, मैं यीशु के बिना आगे नहीं बढ़ना चाहता, मैं उससे मिलना चाहता हूं, मैं उसकी सुनना चाहता हूं। पिता प्यारो, क्या आपको परिस्थिति या अन्य कोई जो अवरोध रुकावटें होती है यीशु को मिलने से, उसके पास जाने से रोक देती है? ये जक्कई को तो नहीं रोक पाई प्यारो। भीड़ थी, वो नाटा था, फिर भी उसने प्यारो अद्भुत एक कदम लिया यीशु को मिलने के लिए प्यारो।
आइए हम आगे पढ़े चौथी आयत, लूका उन्नीस और चार। तब उसको देखने के लिए वह आगे दौड़कर एक गुल्लर के पेड़ पर चढ़ गया, क्योंकि यीशु उसी मार्ग से जाने वाला था। यहां पर जक्कई ये परिस्थिति से रास्ता निकालता है कि मैं क्या करूं कि मैं प्रभु यीशु को मिल पाऊं, और वो क्या करता है, दौड़कर भीड़ को ओवरटेक करके आगे जाकर एक गुल्लर के पेड़ के ऊपर चढ़ जाता है। हम आपको गुल्लर का पेड़ बताना चाहते हैं, इंग्लिश में इसे सिकेमोर ट्री बोलते हैं प्यारो, और ये गुल्लर का पेड़ है प्यारो। और हम इसे देखें ताकि हमें पता चले कि ये पेड़ पर चलना चढ़ना एक नाटे व्यक्ति के लिए इतना आसान नहीं होगा। ये पेड़ आप देखो, ये थोड़ा लीसा बोल सकते हैं, मतलब इतना इसके ऊपर ग्रिप नहीं है, जकड़ पकड़ नहीं बना सकते इसके ऊपर। लेकिन ये एक नाटा जक्कई ये सिकेमोर ट्री पर, ये गुल्लर के पेड़ पर चढ़ गया। ये पेड़ की खासियत है, ये पंचोत्तर से 75 से 100 फीट ऊंचा होता है। इतना भी छोटा पेड़ नहीं है कि आराम से एक स्टेप उठाया और जक्कई इसके ऊपर चढ़ गया होगा। 75 टू 100 फीट टॉल ऊंचा ये पेड़ होता है प्यारो। और दूसरी इसकी यह खासियत है प्यारो, इसमें टाइनी हेयर्स होते हैं, छोटे छोटे, जिसके हम जिसको बाल बोल सकते हैं या तो रेशे बोल सकते हैं, इस पेड़ पर होते हैं। और वो जो टाइनी हेयर्स है, छोटे छोटे बाल है, उसके, उसके, उसके जो पत्ते हैं, डालियां है, सब के ऊपर लगे होते हैं। और जो वो छोटे बाल है या तो टाइनी हेयर्स है, उसके कारण चमड़ी, चमड़ी उससे, उसके कारण उसमें इरिटेशन हो सकती है, चमड़ी को वो, चमड़ी में वो जलन पैदा कर सकते हैं। ऐसे रेशे, ऐसे बाल, ऐसे छोटे हेयर, टाइनी हेयर्स इसके ऊपर होते हैं प्यारो, और उसके कारण चमड़ी में जलन या तो इन्फेक्शन हो सकता है। दूसरी इसकी ये खासियत है प्यारो, वो अगर जो छोटे छोटे बाल है इस पेड़ के ऊपर, वो अगर आपके सांस में गए तो वो रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस, मतलब सांस की समस्या भी खड़ी कर सकता है। ये ज-, पे-, पेड़ इतना अच्छा नहीं है प्यारो, इस पर चढ़ना इतना आसान नहीं है। छोटे छोटे इसके बाल चमड़ी को छू गए या तो लग गए, घिस गए, वो चमड़ी में इरिटेशन, जलन पैदा कर सकते हैं। अगर सांस में चले गए तो सांस की समस्या भी वो खड़ी कर सकता है। और सेंसिटिव लोगों के लिए जो इतने, इतने हेल्दी नहीं है, कमजोर है, उसके लिए झाड़ पर चढ़ना बहुत ही कठिन है प्यारो। एक तो ऊँचा है, उसके ऊपर टाइनी है, छोटे छोटे बाल, रेसे ऐसे हैं जो चमड़ी में जलन खड़ी कर सकते हैं, पैदा कर सकते हैं। सांस में अगर वो रेसा चला गया, रेस्पिरेटरी मतलब सांस की समस्या हो सकती है। फिर भी एक नाटा जक्कई इस गुल्लर के पेड़ पर चढ़ जाता है। इतना आसान नहीं होगा प्यारो इस जक्कई के लिए ये पेड़ पर चढ़ना। ये पेड़ दूसरे पेड़ के समान इतनी अच्छी ग्रिप नहीं रखता कि इस पर आसानी से चढ़ा जा सके, लेकिन फिर भी जक्कई इसके ऊपर चढ़ गया क्योंकि उससे प्यास थी, उससे भूख थी। प्यारो, क्या लोगों ने इसको देखा नहीं होगा? इतना बड़ा टैक्स कलेक्टर का कलेक्टर का भी सरदार, टैक्स कलेक्टर्स का भी सरदार, और इतना बड़ा सरदार। वहाँ पर एक शब्द लिखा है, पता नहीं हिंदी बाइबल में है या नहीं, आ, हाँ यहाँ पर भी है, चौथी आयत, और वहाँ पर लिखा है, तब उसको देखने के लिए वो आगे दौड़कर, कैसे गया था जक्कई? दौड़कर, भागकर। लोगों ने नहीं देखा होगा, लोग में से कुछ देखकर हँसते भी होंगे, ये देखो वो टैक्स कलेक्टर दौड़ता दौड़ता जा, जा रहा है। आज के समय में शायद हम बड़े बड़े जो बिजनेसमैन है, किसी का नाम मैं लेना नहीं चाहता, लेकिन आप सोचो ऐसा कोई बड़ा बिजनेसमैन, करोड़ोपति रोड पर दौड़ता दौड़ता किसी पेड़ पर चढ़े, क्या लोग उस पर हंसेंगे नहीं? लोग उसकी मजाक नहीं बनाए बनाएँगे प्यारो? ऐसा ही एक धनी व्यक्ति भीड़ को ओवरटेक करते दौड़ता हुआ ऐसे पेड़ पर चढ़ता है जो स्किन में इरिटेशन, पीड़ा, जलन खड़ी कर सकता है, और उसके अगर रेसे सांस में गए तो सांस की समस्या भी खड़ी हो सकती है। ऐसे पेड़ जिसके ऊपर अच्छी ग्रिप नहीं है, चढ़ने में कई बार फिसला होगा, फिर भी ये नाटा जक्कई गुल्लर के पेड़ पर चढ़ जाता है। प्यारो देखिए, प्रभु येशु से मिलने के लिए पहली चीज प्रयत्न करने हैं और दूसरी चीज एक्स्ट्रा प्रयत्न भी करने हैं। कई बार सिर्फ प्रयत्नों से काम बन जाएगा, लेकिन कई बार एक्स्ट्रा एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे। समझ रहे हो मेरी बात प्यारो? ये जक्कई ने एक्स्ट्रा एफर्ट्स अलग से और ज्यादा प्रयत्न किए प्यारो यीशु को मिलने के लिए। कई बार इतना आसान भी नहीं रहेगा हर रोज दुआ करना, बाइबल पढ़ना, यीशु के चरणों में बैठना, उसकी इच्छा के अनुसार चलना, कई बार इतना आसान नहीं होता। उसके लिए एक्स्ट्रा एफर्ट्स, अलग से प्रयत्न करने पड़ते हैं, और ज्यादा प्रयत्न कर, करने पड़ते हैं, और ज्यादा ताकत लगानी पड़ती है। और वो ही आपकी टेस्ट होगी प्यारा, वो ही आपकी कसौटी होगी।
थोड़ा बहुत करके काम बन जाता है, यीशु के पीछे चल लेते हैं और फिर हम आनंद मान लेते हैं, ओ मैं तो यीशु के पीछे चल रहा हूं, दुआ कर रहा हूं, उसकी इच्छा को पूरी कर रहा हूं। लेकिन जब एक्स्ट्रा एफर्ट्स, कुछ ज्यादा करना पड़े, कुछ ताकत डालनी पड़े, तब हम क्या वो करते हैं प्यारो? यीशु के पीछे चलने के लिए कई बार सिर्फ नॉर्मल सामान्य प्रयत्नों से काम नहीं बनेगा, हमें कुछ ज्यादा प्रयत्न भी करने पड़ेंगे प्यारो, और वो हमारी कसौटी होगी प्यारो। क्या ऐसे समय में हम पास होते हैं जब कुछ ज्यादा एफर्ट्स लगाने पड़े? ये जक्कई ने कितना एफर्ट्स लगा, कितने एफर्ट्स लगा दिए, कितने प्रयत्न किए। वो जो किया वो सामान्य प्रयत्न नहीं था, वो उससे भी बढ़कर ज्यादा प्रयत्न थे प्यारो, एक्स्ट्रा एफर्ट्स थे जो जक्कई ने यीशु को मिलने के लिए लगा दिए। क्या आप एक्स्ट्रा एफर्ट्स, कुछ ज्यादा प्रयत्न कर कर भी यीशु को मिलते हो जब उससे मिलना कठिन हो जाए, जब उसके चरणों में बैठना कठिन हो जाए, या तो आप बीमार हो, या तो मूड ना हो, या तो घर की परिस्थिति सही चल ना रही हो, आपने जो चाहा था, मांगा था, दुआ की थी, वो सब नहीं हो रहा है, उससे उल्टा कुछ हो रहा है और आप बहुत डिस्टर्ब हो, बहुत ही निराश हो, और वही समय होगा जब हमें कुछ ज्यादा करना पड़ेगा, कुछ एक्स्ट्रा करना पड़ेगा यीशु के चरणों में जाने के लिए, कुछ एक्स्ट्रा ताकत लगानी पड़ेगी, तब हमें फेल नहीं होना है। हालेलुया। एक परमेश्वर के दास की गवाही प्यारों हम आपको शेयर करना चाहते हैं। यीशु को मिलने के लिए प्यारों उन्होंने कितने एक्स्ट्रा प्रयत्न, एफर्ट्स लगाए यीशु के वचनों के लिए। शायद ये गवाही आपको नेट पर मिलेगी, आप बाद में भी आप इसे देख सकते हो। बाउचान करके ये व्यक्ति है, चाइना में 1999 की ये बात है प्यारो। ये जो परमेश्वर के दास है बाउचैन, वो 15 साल जेल में रहे क्योंकि उनकी एक बड़ी गलती थी, उन्होंने प्रभु यीशु के विषय में दूसरों को बताया था और ये गलती के कारण उनको ये सजा मिली कि 15 साल उनको जेल में डाल दिया। और प्यारो, जेल में ये उनकी अवस्था थी, उनके हाथ और पैर जंजीरों में बांध दिए गए थे, ये लकड़ी में जकड़ दिए गए थे, वो ठीक से चल भी नहीं पाते थे प्यारो। और इस अवस्था में उनको वहां पर रखा जाता था, उनको टॉर्चर किया जाता था प्यारो।
उनको कई बार गन से मार डालने की धमकी दी गई। उनको इतना पीटा जाता कि लहू बहने रखता उनके उनके फेस से, उनके शरीर से, वहां तक उनको पीटा जाता था, मारा जाता था, भूखा रखा जाता था, खाने के लिए भी कुछ ढंग से उनको नहीं दिया जाता था। दिन रात उनका ये टॉर्चर चालू रहता और उनको बोला जाता कि ये जो कागज है उसके ऊपर साइन कर दो कि आप विदेश के विदेश के कुछ देश है उनके लिए काम कर रहे हो, आप उनके एजेंट हो। वो गलत कागजात पर उनको फोर्स किया जाता कि वो उसके लिए साइन कर दे। इन्होंने नहीं किया प्यारो। इन, इन्होंने येशु को नकार करने के लिए भी बोला गया, उन्होंने प्रभु येशु का नकार भी नहीं किया प्यारो। ये उनका टॉर्चर जो हो रहा था वो बहुत ही भारी था प्यारो। 1999 से 2001 तक वो एक ही बात के लिए दुआ करते रहे कि उन्हें बाइबल मिले किसी तरह से। इन्होंने ये दुआ नहीं की प्रभु तू इस टॉर्चर से, इस सताव से मुझे छुड़ा ले, बचा ले, प्रभु मेरे परिवार से मैं नहीं मिल सकता, मेरी वाइफ है मेरे घर पर, मेरा परिवार मेरे मुझसे बिछड़ गया है, इतने सारे घाव मेरे शरीर पर, बस प्रभु तू बस कर, अब छुड़ा ले। इनकी एक ही चाहत थी कि ऐसे समय में भी वो प्रभु से मिल पाए, उसके वचनों को पढ़ पाए। उन्होंने प्यारो एक ही दुआ जारी रखी कि किसी तरह उनको बाइबल वहां जेल में मिले। जब उनके पास बाइबल नहीं था, वो बाइबल की आयतों को जो उनको मुंह जबानी याद थी, वो बाइबल की आयतों को जिन्होंने उन्होंने मेमोराइज किया था, वो बोलते रहते, वो बोलते रहते थे वो आयतों को। यह पिक्चर में क्लियर नहीं दिखाई देगा, लेकिन उनके हाथ में एक छोटा सा ब्रेड का टुकड़ा है। एक छोटा ब्रेड का टुकड़ा उनको खाने के लिए दिया जाता था। लेकिन उनका कहना यह था, देखिए प्यारो, ये परमेश्वर के दास बाउचेन बोलते हैं, उनके लिए भूखा रहना, भूखा रहना आसान है, वो एक समय भूखे मर सकते हैं, लेकिन बाइबल के बगैर वो नहीं रह सकते। ये ब्रेड नहीं मिलेगी तो चलेगा, लेकिन बाइबल तो मुझे चाहिए ही चाहिए। ये उनकी दुआ थी प्यारो, ये उनकी भूख थी, ये उनकी चाहत थी, ये उनकी प्यास थी। ये ब्रेड का छोटा टुकड़ा जो उन्हें दिया जाता था प्यारो, हम होते तो कुड़कुड़ाते कि प्रभु मुझे खाने को भी नहीं आज, मुझे खाना भी नहीं मिल रहा, आपके पीछे चलने की ये सजा। लेकिन ये बा-, बाउचैन ये छोटे ब्रेड को टुकड़े, ब्रेड के टुकड़े को देखकर दुआ कर दे, प्रभु ये नहीं मिलेगा तो चलेगा, लेकिन तेरे वचन प्रभु तू मुझे दे, मुझे बाइबल चाहिए।
और प्यारो, थोड़े समय के बाद उनको थोड़ी छुटछाट देने लगे जेल से और उनको जंगल में परमिशन दी गई कि वो जाए और लकड़ियां वहां से काट कर इकट्ठा कर कर जेल में लाए ताकि उस पर उनका गुजारा हो सके, कामकाज हो सके। और वो लकड़ियों को इकट्ठा करने के लिए जेल, जेल से जंगल में जाते थे। लेकिन ये बाउचैन एक काम वहां जाकर करते थे, एक ही दिन में दो दिन की लकड़ियां इकट्ठा कर लेते थे। एक ही दिन में दो दिन की लकड़ियां काट कर इकट्ठा कर लेते। और वो क्या करते थे, एक दिन का जो जत्था था लकड़ियों का वो लेकर आते जेल में और दूसरा वहीं जंगल में छोड़ आते। क्यों? क्योंकि दूसरे दिन जब जाए तब लकड़ियां न काटनी पड़े। और वो समय बचाकर वो क्या करते थे, वो वहां से बाइबल लेने के लिए अपनी वाइफ के पास जाते थे। छिप कर, बचकर, किसी भी प्रकार से वो अपनी वाइफ के वहां अपने घर के घर के पास गए और वहां से उन्होंने बाइबल ली। और प्यारो, ये उनके लिए बहुत ही बड़ा खतरा था, अगर कोई देख लेता तो जरूर उन्हें मार डालते, लेकिन ये बड़ा खतरा उठाकर भी वो अपनी वाइफ के वहां जाते हैं और वहां से बाइबल लाकर उन्होंने हर रोज बाइबल पढ़ना शुरू किया। अब वो बहुत ही खुश थे, उनको बाइबल मिल गया था और वो बाइबल हर रोज जेल में पढ़ रहे थे। कुछ बाइबल की कॉपी उन्होंने जंगल में जमीन में गाड़ कर रखी थी, अगर उनसे छीन लिया जाए तो वहां से दूसरा लिया है। और एक दिन जब वो बाइबल पढ़ रहे थे प्यारो, उनको पकड़ लिया गया, उनको बहुत ही मारा गया। आप उनका चेहरा देख सकते हो, लहूलुहान हो गया, उनको पीटा गया। ये टॉर्चर सहने के बावजूद भी प्यारो, उन्होंने परमेश्वर का वचन पढ़ना बंद नहीं किया। वो किसी भी प्रकार से जंगल से दूसरा बाइबल ले आते और वो बाइबल पढ़ना शुरू कर देते। प्यारो प्यारो कुछ बाइबल के पेज उन्होंने जेल में, उनके रूम में, उनका जो कमरा था वहां छिपा कर रखे रखे थे। अगर बाइबल उनसे छीन लिया जाता तो वो वो पेज को, कुछ पत्ते थे उसमें से परमेश्वर के वचनों को पढ़कर आनंद करते थे प्यारो। ये उनकी भूख थी प्यारो, ये उनकी प्यास थी। His joy was in reading the Bible. उनका आनंद था कि प्रभु के वचनों को वो पढ़े। ये जंजीरों में होने के बावजूद, कैद में होने के बावजूद, मार खाने के बावजूद, टॉर्चर सहन करने के बावजूद, उनके पत्नी बच्चों से दूर होने के बावजूद, शरीर पर घाव और भूखा रहने के बावजूद वो आनंदित थे। किसी तरह उनको प्रभु से मिलने का अवसर मिला। इसे कहते हैं एक्स्ट्रा एफर्ट प्यारो। ये उनका ओरिजिनल फोटो है।
उन्होंने, उनका ये कहना है, जब मैं बाइबल पढ़ता था मुझे हिम्मत मिलती थी कि मैं लड़ता रहूं, मैं इस परिस्थिति से बाहर आ सकूं। हालेलुया। प्यारो, इसे बोलते हैं एक्स्ट्रा एफर्ट्स, इसे बोलते हैं थोड़ा ज्यादा बल लगाना प्रभु को मिलने के लिए, प्रभु की बातों के लिए। हम प्रभु का धन्यवाद करें कि हमारी ऐसी स्थिति नहीं है। हमें शायद कुछ काम में से समय निकालना होता है, हमें थोड़ा बहुत जल्दी उठना होता है, हमें हमारी परिस्थिति से जो हमें निराश कर रही है या तो कमजोर कर रही है, उससे ध्यान बटाकर सिर्फ प्रभु के चरणों में बैठना होता है। लेकिन ये इतना एफर्ट, इतना भी, इतना भी हम प्रभु के लिए नहीं करते प्यारों। कई बार हम चला लेते हैं, चल जाएगा, आज मूड नहीं, आज नहीं बैठना, मजा नहीं आता ऑनलाइन चर्च में, चलेगा। कुछ एक्स्ट्रा तो कीजिए प्यारो प्रभु के लिए। प्रभु यीशु ने आपके और मेरे लिए बहुत कुछ एक्स्ट्रा किया है, हम उनके लिए क्या एक्स्ट्रा करते हैं? ये जक्कई ने तो प्यारो इतना इतना कुछ किया, एक बड़ा आदमी, धनी आदमी होने के बावजूद दौड़ा, लोग हंसे तो हंसे, देखे तो देखे। एक ऐसे पेड़ पर वो चढ़ता है जो चढ़ने में आसान नहीं था, स्किन इरिटेशन, जलन पैदा कर सकता था, सांस में जाए तो बड़ी दिक्कत कर सकता था, इतनी ग्रिप नहीं होती, इतना ऊंचा पेड़ होता है, फिर भी जक्कई उसके ऊपर चढ़ा, सब कुछ भूल कर एक्स्ट्रा एफर्ट्स, कुछ ज्यादा प्रयत्न किया यीशु के चरणों में बैठने के लिए, बने रहने के लिए। आप और मैं प्यारो कितने प्रयत्न करते हैं यीशु में बने रहने के लिए, उससे, उसके साथ जुड़े रहने में, जुड़े रहने के लिए, दुआ करने के लिए, उसकी इच्छाओं को पूरी करने के लिए, बाइबल को पढ़ने के लिए। प्रभु कई बार में बोले उपवास, हम, हम बोले भाई उपवास तो प्रभु मुझसे नहीं होगा। कुछ एक्स्ट्रा कीजिए प्यारो। अगर आपको लग रहा है मैं प्रभु से कहीं पर दूर हूं, आज प्रभु से कहे प्रभु आज से मैं एक्स्ट्रा करूंगा, मैंने अभी तक जो प्रयत्न नहीं किया अब मैं करूंगा। अगर प्रभु मुझे मेरे आत्मिक जीवन से तेरे साथ का जो मेरा नाता है, रिश्ता है, उससे संतोष नहीं है, आज से मैं कुछ एक्स्ट्रा करूंगा, मुझे भूखा रहना पड़े, उपवास करना पड़े, मैं करूंगा, कुछ कुछ सेक्रीफाइस करना पड़े, बलिदान करना पड़े, मैं करूंगा, लेकिन कुछ भी एक्स्ट्रा करके, अलग करके, ज्यादा करके, कुछ ज्यादा ताकत लगाकर प्रभु मैं तुझसे मिलना चाहता हूँ, तुझे बना रहना चाहता हूँ, तेरी इच्छा को पूरा करना चाहता हूँ, तेरे वचनों को पढ़ना चाहता हूँ, तेरी तेरे आगे मैं अपनी दुआओं को हर रोज लाना चाहता हूँ, समाधान नहीं करूंगा। जक्कई ने इतना कुछ कर दिया प्यारो, मैं और आप क्या कुछ करते हैं प्यारो? आखिरी दो तीन मिनट लेकर मैं पूरा करूंगा प्यारो।
मेरा समय पूरा हुआ इसलिए हम आगे बहुत जाएंगे नहीं प्यारो। पांचवी आयत हम पढ़ना चाहते हैं। जब यीशु उस जगह पहुंचा तो ऊपर दृष्टि करके उससे कहा, हे जक्कई झट उतर आ, क्योंकि आज मुझे तेरे घर में रहना अवश्य है। आज प्रभु यीशु कहते हैं ये कंफर्म है कि मैं तेरे घर में आऊंगा, क्योंकि मैंने तेरी भूख को, प्यास को जान लिया है, देख लिया है। मैंने देख लिया तूने लोगों की परवाह नहीं की, लोगों के आगे शायद तू मजाक बना, दौड़ कर गया, पेड़ पर चढ़ा, इतना बड़ा आदमी होने के बावजूद मैंने सब कुछ देखा है, मैंने सब कुछ देखा है। और इसीलिए प्रभु यीशु कहते हैं हो सकेगा तो आऊंगा आज। नहीं, प्रभु यीशु कहते हैं आज तेरे घर आना अवश्य है। आज कोई आरा चारा कोई और ऑप्शन नहीं, मुझे तेरे घर आना ही आना है, क्योंकि मैंने तेरे अंदर जो देखा है, यहाँ पर जो भीड़ है उसमें भी मैंने नहीं देखा। हालेलुया। यीशु को पता चल गया जक्कई यहाँ पर पेड़ पर है, किसी ने बताया नहीं था प्यारो। यीशु सब कुछ जानते हैं। आप में कितनी भूख है, आप में कितनी प्यास है, आप यीशु से मिलने के लिए, दुआ के लिए, वचन पढ़ने के लिए कितना बलिदान देते हो, नहीं देते हो, यीशु को सब पता है। यीशु की नजर हमारे ऊपर है। जक्कई ने पेड़ से चिल्लाया नहीं था, ओ प्रभु यीशु मैं यहाँ ऊपर हूं। यीशु जानते थे जक्कई कहाँ है और कैसे यहाँ तक आया है। यीशु को सब कुछ पता है प्यारो। आप कितना एक्स्ट्रा एफर्ट लगाते हो, कितना प्रयास करते हो उससे मिलने के लिए, आप में कितनी भूख है, प्यास है, सब कुछ वो जानता है, देखता है, उसकी नजर आपके ऊपर है। और जब वो देख लेगा कि मेरा बेटा, मेरी बेटी मेरे लिए भूखी है, प्यासी है, वो इतना एक्स्ट्रा एफर्ट डालती है, इतना बलिदान देती है, इतना प्रयत्न करती है, सब कुछ छोड़ छाड़ कर मेरे लिए वो जब ये कर रही है, यीशु जब ये देखेगा प्यारो, वो आपके जीवन में आशीषों को दिए बिना नहीं जाएगा। वो बोलेगा मुझे आज अवश्य आना है, मेरी बेटी से, बेटे से मुझे जरूर मिलना है। वो स्वर्ग छोड़कर आपके बीच में उतर आएगा प्यारो। हालेलुया। वो कहेगा मुझे अवश्य मेरे बेटी और बेटे को मिलना। और जब वो मिलता है प्यार, वो जीवनों को बदल देता है। और जक्कई को प्रभु यीशु ने बदल दिया। लोग कुड़कुड़ाते रहे कि पापी के वहां यीशु गया, लेकिन जब यीशु वहां जाते हैं, नौवीं आयत में प्रभु यीशु कहता है, आठवीं आयत पहले हम पढ़े, जक्कई ने खड़े होकर प्रभु से कहा, हे प्रभु देख, मैं अपनी आधी संपत्ति कंगालों को देता हूं, और यदि किसी का कुछ भी अन्याय करके ले लिया है तो उससे चौगुना फेर देता हूं। तब यीशु ने उससे कहा, आज इस घर में उद्धार आया है, इसलिए कि यह भी इब्राहिम का एक पुत्र है। हाँ, वो था इब्राहिम की संतान था, यहूदी होने के नाते, लेकिन इब्राहिम की संतान होने के बावजूद वो प्रभु से दूर चला गया था, पाप में था। लेकिन प्रभु यीशु के उसके घर जाने के बाद उसने सच्चा पश्चाताप किया। यीशु को मिलने के बाद वो वैसे का वैसा नहीं रहा। वो महत्वपूर्ण है प्यारो। हम यीशु से मिले लेकिन वैसे के वैसे रहे प्यारो, वो बहुत ही बड़े दुख की बात है। जक्कई यीशु से मिला, फिर एक बड़ा यूटर्न आया, वो बड़ा एक बदलाव आया। उसने सब कुछ गलत काम बंद कर दिए और जो भी उसने छीन कर लोगों से लिया था वो बोलता है मैं छह गुना दूंगा, मैं, मैंने एक रुपया लिया, मैं चार रुपये दूंगा उनको। इसे बोलते हैं सच्चा पछतावा। जक्कई ने न सिर्फ मन से पछतावा किया, न सिर्फ शब्दों से पछता-, पश्चाताप किया, उसने कार्यों से प्यारो पछतावा किया। और ये महत्वपूर्ण है प्यारो। पछतावा सिर्फ बोलकर नहीं किया जाता, प्रभु मेरी गलती हो गई मुझे क्षमा करें। पछतावा करके बताना है कि मैंने प्रभु मैं ये मेरे काम से बताता हूं, मुझे पछतावा है। सुधार लाकर बताकर प्रभु से कहना है प्रभु मेरा ये पश्चाताप है। जक्कई ने मुंह से और दिमाग से पछतावा नहीं किया, सोच कर ओ प्रभु मेरी गलती हो गई, मुंह से बोल ओ प्रभु मेरी गलती हो गई, ये, ये पूरा पश्चाताप नहीं है प्यारो। पूरा पश्चाताप है कि आप अपने कामों से उससे बताते हो कि प्रभु मैं ये सुधार लाकर बताता हूं कि मेरी गलती को मैंने पश्चाताप करके मान लिया है। हालेलुया। आप अपनी आंखों को बंद करें और दुआ में जाए प्यारो। जो बातें प्रभु ने आप, आपको बताई है, सिखाई है, आए उन बातों के लिए दुआ करें। हमारी आंखों को बंद करेंगे, आए प्रार्थना करें। पिता हम धन्यवाद देते हैं आज के इस वचन के द्वारा आपने हम सभी के साथ बात की है प्रभु। आज प्रभु जक्कई के जीवन से जो भी हम सीखे हैं, हमें अनुग्रह दीजिए कि उसके अनुसार हम कर पाए प्रभु। प्रभु यीशु के नाम से प्रभु हमारी विनती है। ओ प्यारे पिता, आप ऐसे नगर में गए जो शापित था और वही नगर में रहने वाले जक्कई को आपने आशीषित किया। उसका इतिहास, उस नगर का इतिहास उसके साथ, वहां के लोगों के साथ जो जुड़ा हुआ था, आपने वहां बदल दिया प्रभु यीशु। प्रभु हम में से कई लोग ऐसे होंगे जिनके जीवन का इतिहास अच्छा नहीं होगा, बीता कल अच्छा नहीं होगा। ऐसे कई चैप्टर, ऐसे कई अध्याय होंगे जो आज भी उनको पीड़ा देते हैं। हम यीशु मसीह के नाम से प्रार्थना करते हैं, उनके जीवन का बीता कल, कड़वा कल, कड़वा कड़वा अध्याय यीशु के नाम से मिटाया जाए और यीशु मसीह के नाम में उनके इतिहास को बदल कर प्रभु, उस उनके गलत और खराब इतिहास को बदल कर प्रभु, उसके प्रभाव से उनको आज आजाद करिए प्रभु।
और उनकी आज और कल यीशु मसीह के नाम में आशीषित हो, इतनी आशीषित हो कि उनका इतिहास भुला दिया जाए, उनका बीता कल भुला दिया जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य और महान नाम में। ओ पिता, हमारी प्रार्थना है जक्कई के समान भूख और प्यास आपको मिलने की, आपके चरणों में बैठने की, दुआ करने की, वचन पढ़ने की, आपकी इच्छाओं को पूरी करने की, आपके मार्ग में चलने की भूख और प्यास जक्कई के अनुसार हमें रखिए प्रभु। उसने अपनी परिस्थिति का बहाना नहीं बताया, अपनी शारीरिक निर्बलता को बहाना नहीं बता, बनाया प्रभु। हमें अनुग्रह दीजिए, हमारे हर एक बहाने को हम बाजू पर रख दे प्रभु। ओ प्रभु, हमें अनुग्रह दीजिए प्रभु, जो भी ऑब्स्टेकल्स से अवरोध है, जो हमें आपके करीब आने से रोकते, आप आपके साथ समय बिताने से रोकते, आपकी इच्छाओं को पूरी करने से रोकते हैं, आप जो चाहते वो करने से रोकते हैं, ऐसे हर एक अवरोध के ऊपर हम विजयी हो, ऐसा बल हमें प्रदान करिए यीशु मसीह के नाम से हम प्रार्थना करते हैं। ओ प्यारे पिता, हमारी दुआ है जक्कई के समान एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने के लिए और ज्यादा प्रयत्न करने के लिए अनुग्रह दीजिए। कई बार हम थोड़ा बहुत करते हैं और फिर हार मान लेते हैं, प्रयत्न छोड़ देते हैं। ओ प्रभु, हमें हम प्रार्थना करते हैं जक्कई के समान एक भूख और प्यास और चाहत हमें रख प्रभु, ये हम एक्स्ट्रा एफर्ट लगाकर भी आपके चरणों में आए, आपकी इच्छाओं को पूरी करें, वचन पढ़े, दुआ करें, उपवास करें, यीशु मसीह के नाम में अनुग्रह दीजिए प्रभु। एक्स्ट्रा एफर्ट लगाने के लिए, एक्स्ट्रा प्रयत्न करने के लिए और ज्यादा प्रयत्न करने के लिए जक्कई ने वो सब कुछ किया प्रभु, ताकि वो आपको मिल पाए प्रभु। ओ प्रभु, उसने नहीं देखा कि उसे दौड़ते हुए देखकर लोग हंसेंगे, इतना कठिन पेड़ जो चढ़ने के लिए कठिन था उस पर भी वो चढ़ गया प्रभु। ओ प्रभु, अनुग्रह दे, हम एक्स्ट्रा एफर्ट लगाए आज से और प्रयत्न करें प्रभु, आपके करीब आने के लिए, आपकी इच्छाओं को पूरी करने के लिए, आपके मार्ग में चलने के लिए, दुआ करने के लिए, वचन पढ़ने के लिए, आराधना करने के लिए आज से हम कुछ एक्स्ट्रा प्रयत्न करें और ज्यादा प्रयत्न करें और ताकत लगा दे यीशु मसीह के नाम से। जैसे परमेश्वर आपके दास बाउचान ने किया प्रभु, इतनी विपरीत परिस्थिति होने के बावजूद उसकी वो भूख थी, उनकी वो भूख थी, उनकी वो प्यास थी कि वो आपके वचनों को पढ़े, आप, आपको मिले, आपकी इच्छाओं को जाने, आपसे बात करे प्रभु। और प्रभु उन्होंने एक्स्ट्रा एफर्ट लगाए और ज्यादा प्रयत्न किए, जी, जीवन को जोखिम में डालकर भी प्रभु आपको उन्होंने मिलना जारी रखा। अनुग्रह दीजिए प्रभु, इतनी खराब हालत हमारी नहीं है, हमारे छोटे मोटे जो भी प्रभु चैलेंजेस है, पड़कार है, उसके ऊपर विजय पाने के लिए हमें अनुग्रह दीजिए। आज से और प्रयत्न हम करें प्यारे पिता।
प्रभु हमारी दुआ यीशु मसीह के नाम में आपके चरणों में लाते हैं। अगर परमेश्वर हमसे जितने लोग जुड़े उसमें से कोई भी बीमार है, यीशु मसीह नाजरी के नाम से उनके शरीर से वो बीमारी दूर हो जाए प्रभु यीशु के नाम में। अगर कोई भी व्यक्ति किसी भी जरूरत के साथ आज इस दुआ में जुड़ा है, उनकी जरूरतों को यीशु मसीह के नाम में पूरा किया जाए। स्वर्ग की खिड़कियों को उनके लिए खोल दिया जाए। कोई भी अगर दुष्ट आत्माओं के बंधन में इसी वक्त वे रिहा हो, छोटे यीशु मसीह के नाम से उनके जीवन के ऊपर दुष्ट आत्मा के जो भी बंधन हो टूट जाए। दुष्ट आत्मा इन लोगों को घरों को छोड़कर दूर हो जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। ओ प्रभु, अगर किसी को पैसों की जरूरत है, उनको परमेश्वर आप उनकी जरूरतों को पूरी करें। कोई किराया नहीं भर पाता अपने मकान का, आज उनको व्यवस्था दीजिए कि वो अपना किराया भर पाए। कोई अपने घर के लिए प्रयत्न कर रहा है, उनको हम आशीष देते वो अपना घर ले पाए। प्रभु, अब किसी के धंधे में, किसी के बिजनेस में, नौकरी में परमेश्वर कोई भी तकलीफ है, यीशु मसीह के नाम में वो हर, हर एक तकलीफ दूर हो जाए। बिजनेस में हम आशीष देते हैं, जॉब में हम आशीष देते हैं। परमेश्वर आपके लोगों को आप अकाल के समय में भी तृप्त रखिए। उनकी सैलरी भले दुनिया के लोगों की सैलरी कम हो या तो चली जाए या तो बंद हो जाए, आपके लोगों की सैलरी, इनकम, बिजनेस बढ़े यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। ओ प्यारे पिता, हम आपके लोगों को आशीष देते हैं। उनकी कोई भी चिंता हो, कोई भी बोझ हो, आज दूर हो जाए। किसी को शरीर में कहीं भी पीड़ा है, दर्द है, वो दर्द दूर हो जाए यीशु मसीह के नाम में। कोई भी परिवारों में समस्या है, झगड़े हैं, वो झगड़े बंद हो, झगड़े करवाने वाली दुष्ट आत्मा है वो परिवारों से दूर हो जाए यीशु मसीह के नाम में। किसी हस्बैंड वाइफ, माँ बाप बच्चों के बीच अनबन है, यीशु मसीह के नाम में संबंधों की हीलिंग हम जाहिर करते हैं प्रभु यीशु के सामर्थ्य नाम में। किसी का कोई भी काम रुक गया है, वो काम यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में आगे बढ़े, वो बंद द्वार खुल जाए यीशु मसीह के नाम में। हमारे बच्चों के लिए गवर्नमेंट जॉब के द्वार खुल जाए, मैरिज के द्वार खुल जाए यीशु मसीह के सामर्थ्य नाम में। ओ पिता, हमारी एक एक दुआओं को हम आपके चरणों में लाते हैं। धन्यवाद, आपने हमारी दुआओं को सुना। आदर मान सम्मान हम यीशु मसीह के नाम में आपके चरणों में लाते हैं, आप कबूल करें प्यारे पिता, आमीन। प्रभु ने सिखाई हुई दुआ हम साथ मिलकर बोलेंगे। वो આકાશમાંના અમારા બાપ, તમારું નામ પવિત્ર મનાવો, તારું રાજ્ય આવે, જેમ આકાશમાં તેમ પૃથ્વી પર તમારી ઈચ્છા પૂરી થાવ. દિવસની રોટલી આજ અમને આપો. જેમ અમે મારા ઋણીઓને માફ કર્યા છે તેમ તમે મારા ઋણો અમને માફ કરો. અમને પરીક્ષણમાં ન લાવો, બુરાઈથી અમારો છૂટકો કરો, કે, કે રાજ્ય, પરાક્રમ, મહિમા સદાકાળ સુધી તમારા છે બાપ. आमीन। प्रभु यीशु की कृपा, परमेश्वर पिता का प्रेम, पवित्र आत्मा की संगति और सुरक्षा हम सभी के साथ आज से लेकर हमेशा तक बनी रहे। आमीन और आमीन।